हे गाइस, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल आर के स्टडी पे। हो गाइस, मैं रविंद्र कुमार और आज आपका नया सब्जेक्ट Applied Physics सेकेंड का पहला लेसन है, ठीक है, जिसका पहला लेसन जो है वो है आपका Wave Motion, ठीक है, हिंदी में हम लोग बोलते हैं तरंग गति, ठीक है। Polytechnic 2nd semester के लगभग सभी ब्रांच में है, एक दो ब्रांच में नहीं है तो अपना मैच करा लेंगे, ठीक है। सिविल वगैरह में नहीं है तो अपना वो देख लेंगे, लेकिन polytechnic 2nd semester के सभी ब्रांच में ये है। तो गाइस आज हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि तरंग क्या होते हैं, तरंग गति क्या होते हैं, ठीक है, अनुदैर्ध्य क्या होते हैं, ठीक है, तो इसी के बारे में पूरा आज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहला जो क्वेश्चन है मैंने बताया थे, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि तरंग गति यानी Wave Motion क्या होता है। चैप्टर का नाम है Wave Motion, इसलिए सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि तरंग गति क्या होता है, ठीक है। तो किसी कारक द्वारा उत्पन्न विक्षोभ के आगे बढ़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तरंग कहलाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आगे ये एक समान बढ़ रही है, इसी को क्या कहेंगे, तरंग कहेंगे, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो यहाँ पे आपका उठा हुआ भाग है, ये आपका जो उठा हुआ भाग है, इसको हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट। और ये आपका यहाँ से यहाँ तक जो दूरी है इसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड, ठीक है, इसको बोलते हैं गाइज एम्पलीट्यूड। और आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी ये दो भाग, यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या कहलाती है, वेवलेंथ। क्या कहलाती है, वेवलेंथ कहलाती है, ठीक है। या फिर कह सकते हैं कि यहाँ से यहाँ, मतलब ये दो, आ, ये जो आपका होना चाहिए ये दो होना चाहिए, ठीक है। इसी को बोलते हैं क्या, वेवलेंथ बोलते हैं, ठीक है। और ये पूरा क्या कहला, ये पूरा क्या कहलाएगी गाइस, ये पूरा क्या कहलाएगी, डिस्टेंस कहलाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है वो समझ गए होंगे, एम्पलीट्यूड कहाँ होता है ये समझ गए होंगे, वेवलेंथ क्या होता है और डिस्टेंस क्या होता है, ठीक है। फिर से बता देते हैं, ये उठा हुआ भाग जो है आपका, ये आपका क्या कहलाएगा, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और ये आपका जो यहाँ पे दिया गया है ये हो गया आपका एम्पलीट्यूड, ठीक है। और ये यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी क्या कहलाती है, वेवलेंथ कहलाती है। और ये पूरा डिस्ट-, दूरी क्या कहलाएगी, डिस्टेंस कहलाएगी, ठीक है। माने एक समान चलेगी, ठीक है, तो आ, मतलब गति करेगी तो वही क्या कहलाएगी, माने आगे बढ़ने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी, तरंग गति कहलाएगी, Wave Motion कहलाएगी, ठीक है। तो गाइज I hope कि ये समझ गए होंगे कि तरंग गति क्या होते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं, अगला जो टॉपिक है हमारा, अगला आता है इसमें देखिए तरंग गति है। तो सबसे पहले बात आती है तरंग की। सबसे पहले गाइज किसके अंदर आती है, तरंग की। तरंग का मतलब हो गया आपका लहर टाइप का, ठीक है। तरंग का मतलब क्या हो गया, लहर का, ठीक है। तो किसी माध्यम में उत्पन्न वह विक्षोभ जो बिना अपना स्वरूप बदले, माने यदि अगर ये स्वरूप नहीं बदलेगा, माने तरंग करेगा यानी लहर करेगा, तो जैसे यहाँ पे दिया गया है, मान लीजिए ये पानी दिया गया, ठीक है, ये आपका वाटर है, ठीक है, ये आपका वाटर है, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है, इसका जो तरंग होता है, ध्यान से सुन लीजिएगा, किसी माध्यम में उत्पन्न हुआ विक्षोभ जो बिना अपना स्वरूप बदले, माने अगर ये नॉर्मल पानी है, ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि एक मान लीजिए हम कोई पत्थर लेते हैं या कोई इसमें इस पर फेंकते हैं तो ये एक समान में वेव करने लगता है। ध्यान से देखे होंगे, कभी आप गए होंगे तो आप पत्थर फेंके होंगे पानी में, तो ये एक समान वेव करने लगता है, ठीक है, एक निश्चित वेग करने लगता है, आगे बढ़ने लगता है इस टाइप से, तो वही क्या कहलाती है, तरंग कहलाती है, ठीक है। आई होप कि समझ रहे होंगे। यहाँ पे हम लोग इसीलिए हम यहाँ पे दिखा दिए आपको फिगर, पानी इसीलिए ले गए हैं, माने एक समान क्या करेगा, अपना स्वरूप बिना बदले, ठीक है, ये जो वेव होंगे वे अपना लहर बिना अपना एक क्या बोलते हैं, अपना माध्यम बिना बदले एक निश्चित वेग से एक समान उसी पे गति करेगा, वही क्या कहलाएगा, तरंग कहलाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई आ, पत्थर मारा गया है और यहाँ पे एक समान ये क्या कर रहा है, वेव कर रहा है, ठीक है, एक समान वेव कर रहा है, ठीक है, यही क्या आपका कहलाएगा, तरंग कहलाएगा, ठीक है। तो आई होप समझ गए होंगे कि तरंग गति क्या होते हैं और तरंग क्या होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। तो गाइस यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे कि जो <clears throat> तरंग गति होते हैं, ठीक है, उनके गुण किस किस पे निर्धारित होते हैं, ठीक है, उनके गुण जो होते हैं किस किस पे निर्धारित होती हैं और उनकी विशेषता यानी करेक्टर क्या क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग गुण की बात कर ले तो उनका जो उसके गुण के आ, होता है उनके तरंग दैर्ध्य माने वेव लेंथ जिसे हम लोग बोलते हैं, वेव लेंथ पे निर्भर करता है उनका जो गुण होता है, वेव पे निर्भर करता है माने उसकी स्पीड क्या है, आवृत्ति पे निर्भर करता है नहीं उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है, और आयाम पे माने एम्पलीट्यूड पे, ठीक है। तो ये आपके चार गुणों पे जो वेव होते हैं वो निर्भर करते हैं, ठीक है। अब उनकी विशेषताएं किस किस पे होती हैं, तो देखिए पहला तो होता है आपका, पहला जो है आपका परावर्तन है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में रिफ्लेक्शन, ठीक है। दूसरा है आपका जो इसकी विशेषता अपवर्तन पे कार्य करता है यानी रिफ्लेक्शन, ये हो गया। और आपका तीसरा जो है उस हो गया आपका ध्रुवण, ठीक है, परावर्तन, अपवर्तन और ध्रुवण। और फिर हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे व्यक्तिकरण और विवर्तन। यहाँ पे आपके पांच प्रकार से इसकी विशेषताओं को देखा जाता है। एक एक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, एक एक के बारे में डिस्कस करेंगे अगले नेक्स्ट चैप्टर में। बट अभी थोड़ा सा अब इसके जो तरंग के टाइप्स होते हैं उसको हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ से गाइस तरंग के जो टाइप है यानी वेव्स के जो टाइप्स हैं वो तीन प्रकार से हमको देखने के लिए मिल जाता है। और जो हम लोगों को मेन इस सब्जेक्ट में पढ़ना है वो आपको ये सेकेंड पढ़ना है, माध्यम के कणों के कंपन द्वारा, कंपन के आधार पर तरंगों के प्रकार, ठीक है। इसमें दो प्रकार होते हैं, पहला जो है आपका अनुप्रस्थ तरंगे और दूसरा है अनुदैर्ध्य तरंगे, ठीक है। आपको यही दोनों पढ़ना है, ये आपके सब्जेक्ट में नहीं दिया गया लेकिन थोड़ा सा इसमें जान लेते हैं। पहला जो तरंग के प्रकार है यानी wave motion, sorry guys wave का जो आ, सबसे पहले टाइप्स हैं वो माध्यम के आधार पे है। किसके आधार पे है? माध्यम के आधार पे। माध्यम के आधार पे दो प्रकार से देखा जाता है, एक तो है आपका यांत्रिक तरंगे और दूसरा है विद्युत चुंबकीय तरंगे, ठीक है। माध्यम के आधार पे दो प्रकार के, पहला है यांत्रिक तरंगे और दूसरा है आपका विद्युत चुंबकीय तरंगे, ठीक है। और माध्यम के कणों के कंपन के आधार पे, ठीक है, माध्यम उनके कप जो कण हैं वो कंपन के आधार पर देखा जाए, ठीक है, तो वो दो प्रकार के होते हैं। पहला जो होते हैं वो अनुप्रस्थ तरंगे होते हैं, दूसरा जो होते हैं वो अनुदैर्ध्य तरंगे होते हैं, ठीक है। पहला क्या है आपका अनुप्रस्थ तरंगे और दूसरा क्या है अनुदैर्ध्य तरंगे। और तीसरा जो है ऊर्जा के गमन के आधार पे, ठीक है, ऊर्जा के गमन के आधार पे तरंगों के प्रकार। इसमें देखिए सबसे पहले बात यहाँ पे दो प्रकार के होते हैं, पहला तो एक प्रगामी तरंगे होती है और दूसरा अप्रगामी तरंगे, ठीक है। तो गाइस इसमें हमको क्या पढ़ना था, ये माध्यम के कणों के कंपन के द्वारा। इसमें देखिए दो प्रकार के अनुप्रस्थ तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे, तो इसको पढ़ना है तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे इसको, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। तो उस थोड़ा सा पहले तरंगों के प्रकार से देखने से पहले थोड़ा सा हम लोग बारे में उसके जानेंगे, इसके बाद फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। जो भी पीछे ही डिस्कस किए थे वही यहाँ पे कि यांत्रिक तरंगे जो होती हैं वे तरंगे जो पारदर्शी माध्यम जैसे ठोस द्रव गैस में संचरित होती हैं, जैसे कि ध्वनि, प्रसाद्रव्य, पराध्वनिक, ठीक है, जल के सतह से उठने वाली तरंगे जो अभी मैंने Wave motion सब दिखाए थे वो सब होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम तरंगे या विद्युत चुंबकीय तरंगे जो अभी बोले थे, अगर उसके बारे में हम लोग बात करें तो वैसी तरंगे जिनके संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, अर्थात तरंगे निर्वात में भी संचरित हो सकती हैं, ठीक है। यह एक ही चाल से चलती हैं, जैसे प्रकाश हो गया, ऊष्मा हो गया, ठीक है, रेडियो एक्स रे तरंगे ये इत्यादि होते हैं, ठीक है। तो जो यांत्रिक तरंग है गाइस, ठीक है, यांत्रिक तरंगों के प्रकार, तो यांत्रिक तरंगे के दो प्रकार होती हैं, पहला तो आपका अनुप्रस्थ तरंगे और दूसरा है क्या, अनुदैर्ध्य तरंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग अनुप्रस्थ तरंगे की बात कर लेते हैं। तो यह देखिए, वह तरंगे जिसके माध्यम से कण तरंग के चलने की दिशा के लंबवत कंपन करते हैं, अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं, ठीक है। लंबवत, अगर लंबवत चलेंगी, एक समान लंबवत चलेंगी तो ये क्या कहलाएंगी, अनुप्रस्थ तरंगे कहलाती, ठीक है। तो अनुप्रस्थ तरंगे के थोड़ा सा हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पे फिगर। ये देखिए, कह रहा है कि जब तरंग की गति दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा लंबवत होती है, ध्यान में रखिएगा ये लंबवत होती है, ठीक है, यानी ये लंबवत देखिए कर रहा है।
ठीक है, यहाँ पे आपका दिखे, यहाँ पे सिग दिखाया गया है, यहाँ पे ये ये माध्यम के कण दिखाए गए हैं, ठीक है, और गति के दिशा दिखाई गई है कि इस दिशा में है, ठीक है। तो इस टाइप के यहाँ पे फिगर अनुप्रस्थ तरंग के आप बना सकते हैं। तो ये आप लंबवत दिशा में ऐसे होती है, ठीक है। और जो आपका ये अनुदैर्ध्य तरंगे होते हैं ये आपके समांतर कंपन करते हैं। देखिए जो वह तरंगे अनुद अनुदैर्ध्य तरंगे जो होती है वह तरंगे जिसमें माध्यम के कण तरंग के चलने के दिशा के समांतर कंपन करते हैं, ठीक है, ये समांतर कंपन करते हैं। और ये जो अनुप्रस्थ तरंगे होते हैं वो लंबवत कंपन करते हैं। कैसे करते हैं? लंबवत कंपन करते हैं, ठीक है। तो आई होप गाइज कि ये दोनों आप लोग समझे होंगे कि ये अनुप्रस्थ तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे क्या होते हैं। ये देखिए मेन डिफरेंट आपका क्या है अनुप्रस्थ तरंगे में कि ये लंबवत कंपन करते हैं और जो अनुदैर्ध्य तरंगे होते हैं वो क्या करते हैं, वो समांतर कंपन करते हैं, ठीक है। तो मेन डिफरेंट आपका ये रहा, ठीक है। और हम लोग अब बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट डे हम लोग डिस्कस करेंगे ध्वनि एवं प्रकाश तरंगे, जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं साउंड एंड लाइट वेव, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।